Welcome to Visual Learning. इस वीडियो में हम समझेंगे Steric hindrance Steric hindrance जब किसी organic molecule में दो एटम या ग्रुप जो आपस में बॉन्डेड ना हो और कुछ डिस्टेंस पे हो, तब वो एटम या ग्रुप एक दूसरे को रिपेल करते हैं। इसी रिपल्शन को Steric hindrance कहते हैं। जिन molecules में Steric hindrance होता है, वो molecule कम स्टेबल होते हैं। जैसे सिस ब्यूट टू ईन और ट्रांस ब्यूट टू ईन, ये दोनों molecule स्टीरियो आइसोमर्स हैं। सिस ब्यूट टू ईन molecule में alkyl group same side arrange हैं और उनके बीच डिस्टेंस भी कम है। इसे हम क्राउडिंग कहते हैं। इस क्राउडिंग की वजह से उनके बीच रिपल्शन होता है, जिसे हम Steric hindrance कहते हैं। और Steric hindrance होने के कारण ये molecule कम स्टेबल होता है। वहीं दूसरी ओर ट्रांस ब्यूट टू ईन molecule में alkyl group opposite side arrange है और उनके बीच का डिस्टेंस भी ज्यादा है। इस वजह से उनके बीच रिपल्शन नहीं होता। और ट्रांस ब्यूट टू ईन molecule में Steric hindrance नहीं होने के कारण ये molecule ज्यादा स्टेबल होता है। Steric hindrance किसी molecule में एटम या ग्रुप का साइज इंक्रीज होने के साथ इंक्रीज होता है, जैसे ब्रोमोमीथेन, इसमें Steric hindrance नहीं है, लेकिन अगर हम इसी molecule में हाइड्रोजन एटम को अल्काइल ग्रुप से रिप्लेस कर दे तो इसमें थोड़ा Steric hindrance बढ़ जाएगा। सिमिलरली अगर हम फिर से एक और हाइड्रोजन एटम को अल्काइल ग्रुप से रिप्लेस कर दे तो इसमें Steric hindrance और बढ़ जाएगा और Steric hindrance इसी तरह बढ़ता रहेगा जैसे जैसे एटम या ग्रुप इंक्रीज होते रहेंगे। Thanks for watching. अगर आपको हमारा यह वीडियो अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।